हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका आपके ही अपने चैनल Fantasy Lucky11 पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Match 25 T10 का, जो खेला जाने वाला है BRI vs USGC के बीच में। Match खेला जाएगा 8 August को, मंडे के दिन से 12 बजे से शुरू हो जाएगा। ये जो सारे Match है ग्रुप बी की team के सारे Match शुरू हो गए हैं दोस्तों। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। और हमेशा की तरह मैं अपने सारे दोस्तों को thanks कहना चाहूँगा जो मेरे वीडियो को लाइक करते हैं, वीडियो को शेयर करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर रखा है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगता है आपके लाइक और कमेंट देकर। बहुत सारे आ, बेकार कमेंट्स भी आते हैं जिनको तो बहुत सार बहुत बार मैं डिलीट करता हूँ और कुछ कुछ को रहने भी देता हूँ जिसे पढ़कर बहुत हंसी भी आती है। तो चलिए फटाफट से पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं। और बात करूँ यहाँ पर तो दोनों ही team अच्छी है। एक ने तो अपने टूर्नामेंट में शुरुआत कर भी दी है, जिसे USGC ने अपने दो Match लीग के खेल लिए हुए हैं। और वहीं अगर बात करूं Britannia की तो उसका अभी टूर्नामेंट शुरू होने वाला है, बट स्ट्रॉन्ग team है। सारा का सारा डेटा आपके लिए मैंने निकाल के लाया है, इवन करियर वाइज भी कि करियर में जिसने क्या किया है सब कुछ आप पर यहाँ पर मिलेगा। बदले में आपको क्या करना है, सिर्फ लाइक को दबाना है लाइक बटन पर और वीडियो को शेयर करना है दोस्तों के साथ। इससे क्या है, आपका भी फ़ायदा होगा और मेरा भी फ़ायदा होगा दोस्तों। <clears throat> अब अगर बात करूं यहाँ पर USGC की, तो ऑलरेडी ये team के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। प्लेयरों के बारे में डेटा मैंने ऑलरेडी सब बता दिया है, कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है कौन से नहीं है। तो इस वीडियो में मैं प्लेयर का तो डिस्कस नहीं करूंगा। अगर आप नए हैं चैनल पर तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। मैं स्लो स्लो करके आगे <clears throat> फॉरवर्ड करता हूं ताकि आप आसानी से स्टडी कर सको, या तो वीडियो को रुका रुका कर आप स्टडी और डेटा चेक कर लेना, कॉपी कर लेना दोस्तों, ठीक है। सारे डेटा है, लगभग लगभग 90% डेटा अवेलेबल है सारे प्लेयरों का। और बहुत मेहनत लगती है दोस्तों ये डेटा निकालने में। और लोग पूछते भी हैं कि डेटा कहाँ से मिलते हैं, तो जाहिर सी बात है डेटा हम गूगल से ही सर्च करते हैं और वहीं से ही वाया वाया सर्च करके इधर उधर लिंक पर क्लिक कर करके हम कहीं ना कहीं पहुंच जाते हैं जहाँ से डेटा मिलते हैं दोस्तों। ऐसा नहीं है कि कोई एक जगह से मिल जाता है, कई अदर अदर साइड होती है जो कि मुझे माफ़ करना मैं नहीं बता सकता हूँ, ठीक है। चलिए देख लीजिएगा आपके हिसाब से सारे के सारे प्लेयर का लगभग डेटा मैंने दिया हुआ है। जिन्होंने T10 नहीं खेला है उनका मैंने करियर का भी डेटा निकाल कर दिया हुआ है। अब बात कर लेते हैं <clears throat> team के बारे में। Team ने अपने T10 के अंदर दो Match ऑलरेडी खेल लिए हैं। किस तरीके से उसका परफॉर्मेंस रहा है उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट team के ऊपर जाएंगे। तो team ने दो Match खेल लिए हैं और बहुत अच्छा शुरुआत की। Team ने दो Match खेले और दोनों ही विन किए दोस्तों।
अब यहाँ पर मुझे सबसे अच्छा क्या लगा, सबसे अच्छा मुझे ये लगा यहाँ पर कि team ने अपने ओपनर्स चेंज नहीं किए। प्रोफेशनली वे में team ने आ, पहले Match और दूसरे Match में दोनों में आ, team ने ओपनर चेंज नहीं किए। अदरवाइज़ हम देखते हैं हर team, ज़्यादातर team में ऐसा ही होता है कि पहले Match में ओपनर अगर फ्लॉप हुए तो दूसरे ओपनर आ जाते हैं, बट यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। इवन आप देखोगे तो प्लेइंग इलेवन में लगभग एक प्लेयर इन्होंने चेंज किया, बट बैटिंग ऑर्डर लगभग इनका आठवें नंबर तक सेम ही ऑर्डर रहा, कोई भी ऊपर नीचे नहीं आया, सब अपने पोजीशन पर ही बैटिंग पर आए, तो ये काफ़ी अच्छा लगा। बट बॉलिंग की अगर बात करूँ तो team ने सात बॉलरों का यूज़ किया, जो कि एक कन्फ्यूजन रहेगा T10 वालों के लिए, small league वालों के लिए दोस्तों, क्योंकि small league रिस्की हो जाता है, क्योंकि एक आधा प्लेयर भी अगर आपका सामने वाला प्लेयर लेके आ गया और वो बॉलर आपके पास नहीं रहा, आपका दिन उस ख़राब रहा, तो small league हारने के ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। तो ऐसे केसेस में क्या किया कीजिए कि आप है ना GL पर और मिनी GL पर फोकस किया कीजिए और मल्टीपल team से सीवीसी आराम से बनाकर विन किया कीजिए दोस्तों। जहाँ पर भी सात से आठ बॉलर team यूज़ करती है दोस्तों, उस team से रिलेटेड मैचेस जो होते हैं ना उसमें मिनी GL और GL ही खेला कीजिए। ये मेरा पर्सनल आपसे सजेशन है क्योंकि मैंने अच्छा इसमें एक्सपीरियंस किया हुआ है, ठीक है। तो चलिए अब फटाफट से बात कर लेते हैं कि क्या इन्होंने बैटिंग में किया और बॉलिंग में किसने क्या किया। तो अब्दुल स्टेनिकजाई अच्छे बैट्समैन है, हिटिंग अच्छी कर लेते हैं और भेजा है उनको हिटिंग के लिए जाता है और ज़्यादा कुछ बड़ी पारियां इन्होंने नहीं खेली है क्योंकि सामने वाले की team थोड़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग थी। पर यहाँ पर अभी जो नेक्स्ट team आ रही है Britannia की, उसकी बॉलिंग तो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मेरे ख्याल से ऑन पेपर नज़र आ रही है। तो हो सकता है कि यहाँ पर गोपीनाथ और अब्दुल स्टेनिकजाई जो है फ्लॉप हो जाए दोस्तों, ऐसा पॉसिबल है। अब T10 है दोस्तों, हो सकता है पहले Match में बॉलर अगर Britannia पहली बॉलिंग करती है तो शुरुआत में पहला जो दिन का Match होता है उसमें बॉलर को रिदम नहीं मिलता है। जैसे जैसे हीट आएगी और बॉडी की गर्मी बढ़ेगी तो सेकंड Match में हो सकता है कि बॉलर अच्छा परफॉर्मेंस करे दोस्तों, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना। गोपीनाथ ने कुछ अच्छा नहीं किया है, पहले Match में सत्रह मारे, दूसरे Match में ज़ीरो पर ही आउट हो गए। उसी तरीके से आगे भी कुछ इनका हो सकता है कि ये फ्लॉप हो, बट ओपन कर रहे हैं तो इम्पोर्टेंट पिक हो जाते हैं क्योंकि रिसेंट में टी ट्वेंटी में अच्छा परफॉर्मेंस था इनका। बाकी राजेश की बात करूँ तो उतना बैटिंग से परफॉर्मेंस अभी तक नहीं आया है, वैसे बैटिंग ये अच्छी खासी कर लेते हैं। सीवीसी के अच्छे दावेदार आपके लिए हमेशा ही रहेंगे, small league के अंदर भी, मिनी GL के अंदर भी। बॉलिंग से अगर देखोगे तो दो दो ओवर उन्होंने दोनों ही Match में डाले हैं, मतलब बॉलिंग तो उनकी कंफर्म है ही, प्लस विकेट भी लेकर गए ही हैं दोनों ही Match में। वहीं अगर वो बैटिंग से कुछ कंट्रीब्यूशन कर देंगे तो आपके सी से कमाल पॉइंट वो मिल जाएंगे।
जीएन की बात करूं तो ये सरप्राइज़ रहेंगे हमेशा ही, कभी चलेंगे कभी नहीं चलेंगे। ऑलरेडी मैंने वीडियो में बताया ही था इनके बारे में। बॉलिंग तो नहीं कर रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी Team ने सात बॉलर यूज़ कर ही लिए थे, वरना तो ये इनसे बॉलिंग भी करवा सकते हैं, ये बॉलिंग भी कर लेते हैं। एक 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 बॉल इन्होंने किया, आपने देखा ही होगा पहले Match के अंदर एंडर को शायद कुछ इंजरी इशू की वजह से एक बॉल इन्होंने किया था, ठीक है। बात करूं यहाँ पर वरुण की, तो वरुण ने कुछ खास किया नहीं है, इवन वरुण भी बॉलिंग कर लेते हैं, हो सकता है आने वाले मैचेस में उनसे भी बॉलिंग कराई जाए। अब्दुल एंडर की बात करूं तो बैटिंग से तो ताबड़तोड़ बल्लेबाजी उन्होंने की, प्लस एक एक ओवर ही करते हुए नजर आए, जबकि मेन बॉलर है Team के, बॉलिंग उनसे कम करवाई जा रही है। हो सकता है उनका ही एक ओवर है जो कि डिवाइड हो रहा है दूसरे एक बॉलर के ऊपर। दोस्तों बात करूं यहाँ पर संदीप की, तो संदीप ने कुछ खास किया नहीं। सईदुल्ला बॉलर हैं और थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं, दो दो ओवर उन्होंने दोनों ही Match में डाले, एक ही Match में विकेट मिला। आगे आने वाले मैचेस में उनको ज़्यादा विकेट भी मिल सकते हैं। सहित रेड्डी की बात करूं तो यहाँ पर दोनों ही Match में दो दो विकेट लेके गए और ज़बरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं। देख सकते हो इंपॉर्टेंट पिक है, small league के अंदर मत छोड़ना। वहीं अब बात करूं संगीत की, तो संगीत उद्यान ने पहले Match में एक ही ओवर की, दूसरी Match में आते ही पहला ओवर डाला और लगभग दो ओवर के अंदर तीन विकेट वो लेकर गए दोस्तों। वहीं Team ने पहले Match के अंदर सारंग राज को दो ओवर कराए थे जिसमें वो एक विकेट लेके गए थे। नेक्स्ट Match में Team ने क्या किया, अनंत अनंतु को मौका दिया जिसमें उन्होंने भी एक ओवर डाली और एक विकेट लेकर गए दोस्तों। तो ओवरऑल यहाँ पर हमारे लिए जो क्या निकल कर आया है वो हम आगे देखते हैं। फिलहाल यहाँ पर इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहेगी आने वाले मैचेस में भी, क्योंकि बेंच पर कुछ मुझे उतने खास प्लेयर और भी कोई है ऐसा लग नहीं रहे हैं। हाँ, बॉलिंग बॉलिंग तो इनकी ऑलरेडी अच्छी जा ही रही है, एक दो बॉलर और हैं जो Team में बेंच पर हैं, अगर उनको लाती है तो और भी बॉलिंग स्ट्रांग होगी। इवन Team को बैटिंग पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करना चाहिए, बैट्समैन फिलहाल अभी बैटिंग उतनी अच्छी नहीं हो रही है। बात कर लेते हैं बॉलिंग के ऑर्डर की। बॉलिंग ऑर्डर की बात करूं तो संगीता ने पहला ओवर डाला दूसरे Match के अंदर, और दूसरे Match के अंदर उन्होंने दसवां ओवर भी डाला दोस्तों, मतलब पहला ओवर भी डाल रहे हैं और दसवां ओवर भी डाल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद बात करूं तो दूसरा ओवर तो अब्दुल अंदर ही कर रहे थे और सारंग राज ने पहले Match में पहला ओवर डाला था दोस्तों। मिडल ऑर्डर में बात करूं तो वही राजेश तीसरा ओवर कर रहे हैं, चौथा ओवर साहित रेड्डी कर रहे हैं। और डेथ में बात करूं तो फिर वहीं पाँचवें छठे के ओवर के लिए शहीदुल्ला अमर खील है, अनंतु अजीत कुमार है, और फिर अगेन वो डेथ ओवर में संगीत ने एक ओवर डाला ही है जैसा कि मैंने बताया। अब यहाँ पर दो Match के हिसाब से, दो Match Team ने खेल लिए, उसके हिसाब से अब हमारे की प्लेयर्स निकल कर आए हैं दोस्तों, ठीक है। अब्दुल स्टेनिकजाई ओपन कर रहे हैं, हिटिंग की काबिलियत है उनकी तो हम मिस नहीं कर सकते, और इवन वो बॉलिंग भी कर लेते हैं। फिलहाल अभी तो ज़रूरत नहीं पड़ रही है।
वो बैटिंग ही अच्छी कर ले तो बहुत अच्छी बात होगी, इसीलिए इंपॉर्टेंट पिक है। राजेश बॉलिंग बैटिंग दोनों से इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसीलिए सीवीसी भी आप ट्राई कर सकते हो। शहीदुल्ला अमरखिल बॉलिंग बैटिंग दोनों ही कर लेते हैं, सीवीसी आप इनको भी मिनी GL में ट्राई कर सकते हो, कुछ हटके रहना है तो। अब्दुल है, अब्दुल का आप बॉलिंग से तो बॉलिंग वो कर ही रहे हैं, प्लस बैटिंग से भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन है, हिटिंग वो कर रहे हैं, तो सीवीसी उनको भी ट्राई कर सकते हो। वहीं बात करूं साहित रेड्डी ने तो दोनों ही Match में दो दो ओवर के अंदर दो दो विकेट लेके गए हैं, तो उनको भी आप चाहो तो GL और मिनी GL में सीवीसी ट्राई कर सकते हो। इवन बहुत ज़्यादा रिस्क लेना है तो small league में भी वीसी ट्राई कर लेना। संगीत उद्यान ने तो तीन विकेट लेकर गए हैं दो ओवर में, इंपॉर्टेंट पिक ऐसे ही हो जाते हैं। गोपीनाथ का थोड़ा असमंजस रहेगा कि ये चलते हैं या नहीं चलते हैं, तो इनको लेना नहीं लेना इसका भी रिस्क रहेगा, वो आपके ऊपर है दोस्तों। मेरे हिसाब से तो की प्लेयर में वो आ ही रहे हैं क्योंकि ओपन करते हैं दोस्तों, ठीक है। अब मैं रिस्क लूँगा, अगर कोई सामने अच्छी team है और उसके बॉलर बहुत अच्छे हैं तो फिर मैं ये नहीं देखूँगा कि उनके सत्रह अठारह रन मेरे लिए कितने मायने हैं, बट मैं उनको बिंदास रिस्क लूँगा नहीं लेने का दोस्तों। तो मेरी small league की team में गोपीनाथ तो अभी की आने वाली Match में नहीं रहेंगे। उसके अलावा अगर खेलते हैं तो वरुण को और यूसुफ उबैद को आप ट्राई कर सकते हो। जैसे कि टॉप ऑर्डर कोलैप्स होता है तो वरुण थोड़ी बहुत अच्छी पारी 20 से 30 रन की खेल सकते हैं उस केस में, तो उसमें वहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक हो जाएंगे। अगर GL और मिनी GL में आप ऐसा कुछ सोच रहे हो कि टॉप ऑर्डर कोलैप्स होता है तो वरुण को आप एक आधा team में वीसी भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। यूसुफ उबैद का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, काफ़ी विकेट इन्होंने लिया हुआ है अपने करियर के अंदर। फिलहाल यहाँ पर अभी खेलने का उनको मौका नहीं मिला है, खेलने का मौका मिलता है तो हम ज़रूर लेंगे, ठीक है। चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं और BSV Britannia के स्क्वाड की बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं सबसे पहले अनिर्बन अनिर्बन दान की। अनिर्बन दान की बात करूँ तो पाँच Match का इनका करियर का रिकॉर्ड है जिसमें कुछ खास किया नहीं है जिसके ऊपर हम बात कर सके। उसी तरीके से सेम बात करूँ अर्जुन रेड्डी की तो आठ Match T10 के खेले हैं, एक विकेट लिया है, कुछ खास नहीं लग रहे हैं। अतुल की बात करूँ तो दस Match में उन्नीस का बैटिंग का एवरेज है, एक दो पारी में not out गए हैं जिसकी वजह से एवरेज उनका थोड़ा बहुत अच्छा नज़र आ रहा है, चौके छक्के उतने खास लगाए भी नहीं हैं। आयुष पांडे इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, small slow left arm orthodox bowling कर लेते हैं। वहीं रिसेंट में इन्होंने अभी टी ट्वेंटी के अंदर तीन Match में चार विकेट ली है और बात करूं तो T10 के अंदर भी ग्यारह Match में छः विकेट लिए हुए हैं। खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे आपके लिए, ज़रूर ध्यान में रखना।
दर्शक की बात करूं तो कुछ खास मुझे नहीं लगे, दो Match में दो विकेट हालांकि टी ट्वेंटी टेन में लिए हैं। वहीं टी ट्वेंटी और ओडीआई के करियर की बात करूं तो तेईस Match में एक सिक्सटी वन रन की पारी इनकी आई है। बैटिंग का एवरेज सिर्फ तेरह का है। बात करते हैं यहाँ पर फरहान की तो चार Match खेले हैं, कुछ खास डेटा नहीं मिला है। वहीं बात करूं गुरप्रीत सिंह की तो 21 Match में 25 विकेट लिए हैं। रिसेंट Match में 2022 का फॉर्म काफ़ी अच्छा है और राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कर लेते हैं। हर्षा गोपी रेड्डी की बात करूं यहाँ पर तो 9 Match में 7 विकेट है। T10 के अंदर बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन रहता है, ऑलराउंडर परफॉर्मेंस इनका रहता है। small league में हम ज़रूर कोशिश करेंगे इनको रखने के लिए। हिमांशु की बात करूं तो 8 Match में 6 विकेट है, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे ही small league के अंदर। जनप्रीत की बात करूं तो 84 Match में 66 विकेट है, 15 फिफ्टी लगाई है दोस्तों, 26 का एवरेज है और काफ़ी अच्छा मुझे नज़र आ रहे हैं। वैसे चौके छक्के भी अच्छे लगाए हैं, खेलने का मौका इनको मिलता है तो हम ज़रूर ट्राई करने की कोशिश करेंगे। बात करूं यहाँ पर नैयार की तो 12 Match में 6 विकेट है, बैटिंग से कुछ खास नहीं किया है। कुमार घोष <clears throat> इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेंगे ही क्योंकि थोड़ा बहुत बैटिंग कर लेते हैं, प्लस यहाँ पर T10 के अंदर भी 11 Match में 8 विकेट लिए हुए हैं। <clears throat> एक्सक्यूज़ मी। बात करते हैं यहाँ पर अभी मनी कंदन की। मनी कंदन का कुछ डेटा खास नहीं मिला है, हालांकि 3 Match ही खेले हुए हैं, कुछ खास नहीं किया है। मोहन की बात करूँ तो इम्पोर्टेंट पिक रहेंगे आपके लिए थोड़ा। 14 Match में 6 विकेट ली है, प्लस एक फिफ्टी भी लगाई है, 24 का बैटिंग का एवरेज है उनका। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, खेलते हैं तो हम ज़रूर ट्राई करेंगे अपनी team में। मोहित नेगी की बात करूँ तो विकेट कीपिंग करते हुए नज़र आ सकते हैं और थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं। रॉकी डी कोस्टा की बात करूं तो 3 Match में 1 विकेट है, प्लस एक तीस रन की पारी भी आई हुई है। खेलते हैं तो Grand league में ट्राई करना। साद अली की बात करूं तो यहाँ पर बैटिंग से इंपॉर्टेंट रहेंगे, 23 का एवरेज है इनका बैटिंग का, 2.50 लगाई है, 56 मैचेस में मिडल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। शानिश गोयल की बात करूं तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, team के कप्तान भी रहेंगे शायद। 15 Match में 9 विकेट है, प्लस बैटिंग से भी एक फिफ्टी आई है T10 के अंदर, तो इम्पोर्टेंट पिक रहेंगे ही। सौरभ की बात करूं तो कुछ खास डेटा नहीं है। विशाल की बात करूं तो 10 Match में 4 विकेट है, प्लस 30 रन की एक पारी T10 के अंदर आई है। खेलते हैं तो हम ट्राई करेंगे मिनी GL तक। वलीद की बात करूं तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे T10 के अंदर, 19 Match में 21 विकेट है, तो काफ़ी अच्छे इनके रिकॉर्ड नज़र आ रहे हैं, हम ज़रूर इनको ट्राई करेंगे small league के अंदर।
अब बात करते हैं प्लेइंग 11 की। प्लेइंग 11 की बात करूँ तो अभी फ़िलहाल लास्ट टूर्नामेंट जो इनका T10 का हुआ था उसके हिसाब से काफ़ी चेंजेस Team में आए हैं दोस्तों। स्क्वाड में काफ़ी चेंजेस आए हैं क्योंकि लास्ट टूर्नामेंट में जो भी ओपनर बॉलिंग कर रहे थे, जो भी बैट्समैन ओपनिंग कर रहे थे, वो सारे के सारे अब स्क्वाड से दूसरे स्क्वाड में चले गए हैं। तो यहाँ पर अभी रिसेंट टूर्नामेंट जो भी ये खेल रहे थे टी के, उसके हिसाब से मैं आपको यहाँ पर प्लेइंग इलेवन निकाल रहा हूँ और ओपनर इनके बता रहा हूँ। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से जनप्रीत सिंह ओपन कर सकते हैं, रिस्क ले सकती है, या तो फिर मोहित नेगी और सैनिस गोयल ही ओपन करते हुए आपको नज़र आ सकते हैं। उसके बाद मोहन है, साद है, वलीद है, कुमार घोष। वलीद को भी ऊपर प्रमोट किया जाता है, मैंने देखा हिटिंग ये अच्छी कर लेते हैं। कुमार घोष है, गुरप्रीत सिंह है, हर्षा है, आयुष पांडे है, हिमांशु है दोस्तों। बेंच पर भी कुछ खिलाड़ी है जिनके खेलने की चांसेस हो सकते हैं, जिसमें से एक नाम मैं बताता हूं आपको, अर्जुन रेड्डी है और मोहन मोहम्मद फरहान है जो विकेट कीपिंग कर लेते हैं, और विशाल पजवानी का भी खेलने की पॉसिबिलिटीज़ है दोस्तों। बात करते हैं अगर बॉलिंग की। बॉलिंग से अगर बात करूं तो हिमांशु पहला ओवर कर सकते हैं, मोहन दूसरा ओवर कर सकते हैं, आयुष पांडे भी है जो पहला ओवर कर सकते हैं। वलीद मिडल ऑर्डर में आएंगे कुमार घोष के साथ, मोहित नेगी भी है जो एक आधा ओवर कर सकते हैं। हालांकि मोहित के बॉलिंग करने के चांस कम है, बट इन्होंने रिसेंट में तो बॉलिंग की हुई है। शैनिस गोयल है, डेथ में बॉलिंग संभालेंगे गुरप्रीत सिंह के साथ, अर्जुन रेड्डी भी डेथ में बॉलिंग कर लेते हैं। बात करते हैं यहाँ पर की प्लेयर्स की। तो की प्लेयर्स की अगर बात करूँ तो काफ़ी सात से आठ नौ प्लेयर है Team के जो कि काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, जिसमें से सीवीसी की बात करूँ तो सैनिस गोयल सीवीसी के लिए अच्छे दावेदार है। रिसेंट फॉर्म के हिसाब से मैंने यहाँ पर सीवीसी लिख के रखे हैं। वलीद अहमद को भी आप सीवीसी ट्राई कर सकते हो, वहीं आप मोहन कांत को भी सीवीसी ट्राई कर सकते हो। रिसेंट में काफ़ी अच्छी पारियाँ इन्होंने खेली हुई है। तो ये इनके की प्लेयर्स है दोस्तों। अब फटाफट से बात कर लेते हैं हमारे small league के Team की। small league के Team की अगर बात करूँ तो यहाँ पर चलिए फटाफट से हम अपनी Team क्रिएट कर लेते हैं। फटाफट से चलते हैं, क्रीम पर आ जाते हैं। तो यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से बात करूँ तो हमारे पास एक ही ऑप्शन है जो काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है, वो है जी मोहन का, क्योंकि अदरवाइज़ एफ कुरैशी और जो कि बाकी अदर प्लेयर के खेलने की पॉसिबिलिटी है नहीं है उसके ऊपर डिपेंड रहेगा। तो बेस्ट पॉसिबिलिटीज़ यही है कि हम जी मनोहरन के साथ जाए दोस्तों। तो विकेट कीपिंग से एक प्लेयर मैंने सिलेक्ट कर लिया है, और वैसे भी अभी दो Match जो भी हुए उसके अंदर हमने देखा कि बैट्समैन के सिलेक्शन में से ज़्यादातर एक हमें नॉन प्लेइंग प्लेयर ही सिलेक्ट करना पड़ रहा था। बट यहाँ पर अभी हम देखते हैं कि हम किसको ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट पिक रहेंगे वो मेरे ख्याल से मिडल ऑर्डर से बैटिंग करने आए साद अली इम्पोर्टेंट रहेंगे। <clears throat> उसके अलावा बात करूँ यहाँ पर तो मोहित नेगी को मैं लेना चाहूँगा, क्योंकि अगर ओपन करते हैं, ओपन करते हुए अगर ये नज़र आते हैं मोहित नेगी, तब इनको हम ज़रूर लेने का कोशिश करेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर दो प्लेयर मैंने ले लिए हैं इस team से। और यहाँ पर बात करूँ तो के मंगा को हम नहीं लेंगे और इम्पोर्टेंट रहेंगे यहाँ पर अभिषेक साहनी, खेल ही नहीं रहे, खेलते तो इम्पोर्टेंट होते, फ़िलहाल उनको स्क्वाड में मौका ही नहीं मिल रहा है। और यहाँ पर और कौन खेल रहा है इस team से, तो उनको हमें लेना होगा, आयुष पांडे को ही लेना पड़ेगा BRI की team से, क्योंकि बॉलिंग <clears throat> कर लेते हैं, slow left arm orthodox bowler है दोस्तों, क्योंकि बाकी अदर प्लेयर USGC के मुझे कोई नहीं दिख रहे हैं यहाँ पर लेने के जैसे हैं, तो फिलहाल मैं यहाँ पर BRI के ही तीन बैट्समैन को ले लेता हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर ऑलराउंडर से। ऑलराउंडर से एंडर हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे ही, बैटिंग वो अच्छी कर लेते हैं, प्लस यहाँ पर आ, कुसु कुंतला भी इंपॉर्टेंट रहेंगे ही, उद्यान ने तीन विकेट ली है, इंपॉर्टेंट रहेंगे ही, स्टेनिक्जाई ओपन कर रहे हैं तो इम्पोर्टेंट रहेंगे ही, प्लस यहाँ पर और अगर चाहे तो आ, और किसी को हम रागेश अकारिया को लेना पड़ेगा, क्योंकि वो बॉलिंग और बैटिंग दोनों कर रहे हैं, वन डाउन आ रहे हैं, प्लस इवन दो ओवर तो कंफर्म उनकी है ही, तो स्टेनिक्जाई को छोड़ने का यहाँ पर रिस्क लेना होगा दोस्तों हमें, ठीक है। और सादा के सारे के सारे प्लेयर, अब जैसे कि उद्यान को बॉलिंग में डालना चाहिए तो उसको भी ऑलराउंडर में डाल के रखा है, कुसुम को भी, कुसुम तो कुंतला को भी ऑलराउंडर में डाल रखा है, जबकि बॉलर में आना चाहिए, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर अभी अब बात कर लेते हैं तो हम यहाँ पर अभी यहाँ पर बाकी BRI के प्लेयर को लेना होगा जो कि उसके इम्पोर्टेंट प्लेयर है दोस्तों, ठीक है। तो हम उसको फटाफट से ले लेते हैं। रिकॉर्ड आपने अच्छे से देखा होगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सा प्लेयर मैं क्यों ले रहा हूं दोस्तों, ठीक है। यहाँ से वलीद को ले लिया मैंने, जी सिंह को ले लिया है, और यहाँ पर सैनिक गोयल को लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो ऑलराउंडर है और रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है दोस्तों। देखो ये हमारे प्लेइंग इलेवन रेडी भी हो गई, और यहाँ पर हम बहुत सारे प्लेयर हैं जो यहाँ पर डाल के रखे हैं। तो यहाँ पर एक जैसे कि जनप्रीत सिंह बैट्समैन है तो यहाँ पर उनको बॉलिंग में डाल दिया है, और जी खान बैट्समैन है तो उनको भी बैट्समैन बॉलर में डाल दिया हुआ है। हिमांशु को भी लेना था पर ले नहीं पाऊँगा, ठीक है। तो ये हमारी team हो गई है रेडी। अब ये मैंने क्यों बनाई है, कैसे बनाई है, क्या बनाई है, देखिए सबसे पहले तो मैंने एक ओपनर छोड़ा किसका, USGC का, कौन सा, स्टेनिक्जाई, उसके बदले मुझे मोनो मनोहरन को लेना पड़ा, ठीक है, क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन से और कोई अच्छा ऑप्शन था भी नहीं, ठीक है। तो हमारे पास अभी जैसे कि स्टेनिक्जाई फ्लॉप होता है तो दूसरे पर बैटिंग आएंगे नागा राजा, तो वो हमारे पास वो हो गए। उसके बाद में और दूसरा कोई बैट्समैन पे आएगा वो नहीं है, पर एंडर बैटिंग कर लेते हैं तो आपने वो कवर कर लिया, एंडर बॉलिंग भी करते ही हैं। उसके बाद में है कुसुन कुंतला, वो भी बॉलिंग करते हैं तो हमने वो ले लिया है। उडियान बॉलिंग करते हैं तो हमने वो ले लिया है। तो लगभग यहाँ से चार प्लेयर बेस्ट यहाँ से इस team से ले लिए हैं USGC के।
अगर बात करूँ यहाँ पर तो BRI की, BRI से भी हमने अपने एक ऑलराउंडर ले लिया है। उसके बाद में एस गोयल भी है जो ओपन कर सकते हैं, वो हमने team में ले लिया है। और इनके बेस्ट बॉलर वलीद अहमद और जी सिंह, जी सिंह और वलीद अहमद दोनों ही रिसेंट में दोनों का ही परफॉर्मेंस बॉलिंग से बहुत अच्छा है, तो हमने दोनों को ले लिया है। आयुष पांडे अगर खेलते हैं तो हमारे लिए अच्छा होगा, और साद अली खान जो वन डाउन टू डाउन पर थ्री डाउन पर बैटिंग पर आ सकते हैं, तो मिडल ऑर्डर से भी एक बैट्समैन हमने लेके रखा हुआ है। तो लगभग यहाँ पर ये मैंने एक <clears throat> आ, एक बे, आ, मतलब एक अच्छी team बना ली है जिसके हम सारे पॉइंट्स कवर कर सकते हैं। उसके अलावा प्लेइंग इलेवन आने के बाद हम क्या कर सकते हैं वो देखने वाली बात होगी। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर सी वी सी की, तो सब एंडर पर ही जा रहे हैं, बट जैसा कि मैंने बताया थोड़ी मुझे team मजबूत लग रही है किसकी, BRI की। तो BRI के ही फेवरेट में मैं जाऊँगा, जिसके अंदर सैनी गोयल थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं, ओपन करेंगे तो मैं उनके साथ सी जाऊंगा। वलीद को मैं वीसी दे रहा हूं क्योंकि रिसेंट फॉर्म उनका काफ़ी अच्छा रहा है, इसीलिए मैं सी वी सी जा रहा हूं। अगर आपको सेफ रहना है तो यहाँ पर एंडर को सीधा सीधा वीसी बना लीजिए, या तो फिर आप सी इसको रख के एस गोयल को वीसी कर सकते हो दोस्तों। ये ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। बाकी तो मैं team दूंगा आपको जो भी है। देखो जैसे कि कुस कुसु कुंतला ने दो दो ओवर डाले, दो दो विकेट लेके गए, इसीलिए वीसी उनका सिलेक्शन ज़्यादा अच्छा है। सेफ रहना है तो आप ये भी कर सकते हो। तो चलो ठीक है, लोगों के साथ ही जाते हैं और सी वी सी ऐसा करके हम बना के आपको दे दे रहा हूँ, ठीक है। बाकी हम प्लेइंग इलेवन आने के बाद जो भी है आपको team प्रोवाइड कर ही दूंगा, ठीक है। तो चलिए ये डेमो हो गया और ये अपनी team रेडी हो गई दोस्तों, ठीक है। तो चलिए फटाफट से अभी चलते हैं और Match के Prediction की बात कर लेते हैं। तो ज़्यादा जैसा कि मैंने बताया BRI के जीतने के चांस मुझे थोड़े ज़्यादा लग रहे हैं, और क्योंकि USGC की बैटिंग थोड़ी वीक मुझे लग रही है, वहीं Britannia की बैटिंग थोड़ी ज़्यादा अच्छी है एज रिसेंट फॉर्म की वजह से। अब अब USGC के सामने उनके भी फॉर्म ख़त्म हो जाए तो वो अलग बात होगी। T10 है, कुछ भी फिक्स नहीं होता, कुछ भी हो सकता है, कितना भी बड़ा बैट्समैन रहने दो, ज़ीरो पर भी आउट हो सकता है, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके काम आए और हमेशा की तरह आप इस वीडियो पर सपोर्ट ज़रूर करेंगे दोस्तों। ऑल द बेस्ट, दुआ में याद रखना, बाय बाय।